आसमान में जब तक सितारे रहेंगे हम एक दूसरे के सहारे रहेंगे नस्दिया या हो दूरिया बस प्यार हे रहेगा दर्मिया रहा में नहीं दूप का हम धन्दी चाया देगा हर दम प्यवित फिरिष्टा, प्यवित फिरिष्टा तेरे मेरे मन का सुलोचना ये रिष्टा बहुत अच्छा है अगर लड़का अच्छा हो पढ़ा लिखा हो अच्छा खासा कमाता हो स्वभाव से अच्छा हो तो एक बार देखने में क्या बुराई है आप ही कहे रहे थी कि वो लोग बहुत आमीर है तो वो लोग हम जैसे मेडल क्लास लोगों से रिष्टा क्यों रखेंगे बहुजे हो या गोश्टीन सा विच्छार अपना अत्ता कशाला कर आईचा एक बार मिल लेते हैं देखते हैं वो क्या कहते हैं उनके डिमांड्स क्या है अगर हमारे बस में है तो ठीक है नहीं तो वो अपने रास्ते हो अपने रास्ते पर जहां तक मुझे पता चला है उनकी ऐसी कोई मांगे नहीं है बस बात को आगे बढ़ाने से पहले लड़का एक बार वैशु से मिलके कुछ बाते करना चाहता है मैं लड़का देखने के लिए तयार हूँ हाँ तो फिर ठीक है मैं अपनी सहीलिसी मिलती हूँ और इन दोनों की मीटिंग फिक्स करवा देती हूँ फिर देखते हैं क्या हो सकता है अर्चू क्या हुआ अर्चू तो इतनी परेशान क्यों है नहीं आई बस थोड़ा थक गई थी ना इसलिए मैं कुछ मदद करूँ अँ नहीं मैं कर लोगी तए तुम बहुत तकलीफ में हो ना मैं समझ सकती कहीं ना कहीं तुम्हारे इस दुख्य जिम्मदार मैं भी तो हूँ मेरे ही पदी के वज़े से तुम्हारे इस घर नहीं की थी मैंने आपको कभी उसके लिए जिम्मेदार नहीं माने और ना कभी मानूंगी फिर भी वर्ष्ण मुझे लगता है कि मेरे इस घर में रहने से तुम्हारी तकलीफियों और बढ़ जाएंगी मैं तो सोच रही हूँ मैं घर छोड़ कर चली जाएंगी ताई ये कैसी बाते कर रहे हैं ये घर आपका है आपका पुरा हग बंदा है या रहने का और ताई अगर मैंने आपको उस गलती की सजा दी जो गलती आपने की ही नहीं है तो फिर मुझ में और आई में क्या फरक रहे जाएगा वर्ष्ण लेकिन ताई मैं जानती हूँ मैं आई के लिए कुछ ज्याद आई लेकिन मैं मजबूर हूँ जब सारी दुनिया मेरे साथ खड़ी थी तब वो मेरे सामने रहकर मेरा विरोध कर रही थी उन्होंने मुझे उस वक्त ठुक रहा है जब मुझे सबसे ज्यादा जरूरत उनकी थी कि मैं सॉरी लेकिन ये सब बुलाने में मुझे थोड़ा सा वक्त लगेगा माना, यहां क्यों खड़े हो? आउना अंदरा? मैं आई, मैं आईटी को, वो अर्चनासा बात करने थी मैं अभी, अभी बुला दियो अर्चनास वो मैं आईटी करो, वैसे भी घर में बहुत सारा काम है, मैं आती हूँ माना, मैं जानती हूँ, आप यहां क्यों आये? और मुझे नहीं लगता कि आई की तरफ से आपको माफी मांगने की कोई भी जरूरत है आईने जो कुछ भी का बिल्कुल सही का, वो जब यह सब कह रहे थी, तो मुझे घुसा तो बहुत आ रहा था लेकिन उन पर नहीं, अपने आप पर हाँ मानब, वो वक्त आगया है कि हमें एक दूसरे से चुड़ा हर रिष्टा तोड़ते क्योंकि आपकी जिंदगी में एक नई लड़की आ चुकी जो कि आपके साथ आपके पत्नी के नाते और श्रावनी से ये उमीद करना बिल्कुल गलत होगा कि वो हमारी दोस्ती को इतने खुले दिल से स्विकार करेगी क्योंकि आपकी दोस्त होने से पहले मैं आपकी पत्नी रह चुकी हूँ और मानब, हमने जो कुछ भी किया वो श्रावनी के लिए किया ना हमने उसे विश्वास दिला है कि हम उसे वो सारी खुश्या देंगे जिसकी वो हगदार है हम जब भी एक दूसरे से बात करते हैं, हम जब भी एक दूसरे से मिलते हैं मुझे उस हर एक पल में लगता है कि हम रावनी के साथ विश्वास घात कर रहे हैं और इस विश्वासगात का पाप में जिंदगी बेर अपने सर पर नहीं उठा सकती और शायद आप भी नहीं उठा सकते लोग कहते कि हमने बहुत बड़ा त्याग किया है और अगर हमने वाकी बहुत बड़ा त्याग किया है न तो हमें इस्तियाग का सम्मान करना ओगा और हम अपने ही हातों इस्तियाग को मिट्टी में नहीं मिलने दे सकते मानव मानव मैं मानती हूँ कि हमारे दिल में एक दूसरे के लिए जो जस्बात है वो हम मिटा नहीं सकते लेकिन इन जस्बातों को जाहिर न करने की कोशिश जरूर कर सकते हैं इसलिए आज के बाद ना ही हम कभी मिलेंगे और ना ही हम कभी बात करेंगे हरशनायम हाँ मानव मैंने हमेशा आपकी बात मानने लेकिन इस पार आपको मेरी बात मानने होगी कर दो कर दो कर दो कि अच्छोप क्या हो compart on कि अच्छोप कि अजब बंदिर गई थी ना कि तुमानव मानवब प्यायए थे कि ठावनी एक साथ देख लिया लेकिन अर्चो जो हुआ उसमें मानौ कि क्या गलती है आ अर्चो तू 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 असे क्यों से दे रही है आए मैं उने ही नहीं नहीं बिलकि अपने आपको भी से दे रहे है और ये सेजा हम दोनों को मिलने ही चाहिए अर्चू? आई आई, हमने अलग होने का फैसला अपने आप से लिया था तो हमें कोई हक नहीं बनता कि हम एक दूसरे से मिले या बात करे आई, आई, तुझे पता है इश्रावनी का डर बढ़ता जा रहा है और यह ना उसके लिए अच्छा है और ना उसके होने वाले बच्चे के लिए आई, यह सच्छे है कि मैं और मानव कभी दूसरे से अलग नहीं हो सकते लेकिन इस दुनिया के लिए हमें एक दूसरे से अलग होना पड़ेगा हमें अपने ज़बातों को दबाकर कि जिन्दे के अलग अलग तरीके से जीनी होगी और कोई रास्ता नहीं आई आई, इस दुनिया में उस रिष्टे का उस रिष्टे का कोई नाम नहीं होता जिस पे कोई लेबल ना लगा हो वाई ए जलिया में जे एस रिष्टे को माना चाहता है जेनका कोई नाम उता है जाहे वो मेरा और मानव का पवित्र रिष्टा ही क्यों ना है लेकिन वो बे-नाम है जो बे-नाम है इस ब चोड़ाए तुन किचेन का कंकर ले मेश टेक्टन क बाढ़ाओ अलो हमसुलू चना मैं निर्मला बुल रही हूँ कैसे पोन किया वो मारवाडी लड़की के बारे में बात होई थी न तो कल वो लड़का वैशु से मिलना चाहता है तू सिर्फ वैशु को इतना बता ना फिर लड़की के सारे डिटल्स लेकर बाद में मैं खुड आती हूँ ठीक है अरू अरे मानव यह क्या हुआ तेरे पैर पे? यह प्लास्टर? सही छोट लगे मानव अरे तेरे घर गया तो तुझे देखने के लिए वहां पता चला कि काटी और वहिनी के बीच में आज फिर से तेरे किसमत भी क्या खेल खेल रिए तेरे साथ यार जब काकी को वहिनी पसंद नहीं थी तब भी तरे लाइफ में प्रॉब्लम था और आज जब काकी को वही ने पसंद है, तो तब भी तेरे लाइफ में प्राप्लम है पर तू टेंचन मतले यार, ये सब आज ने तो कल में ठीक होई जया मानव तू मेरी लाइफ में कोई प्राप्लम नहीं है, क्या ठीक हो जाएगा? मानव तू मेरी बात ध्याद जासुट मुझे समझानी के जरूत नहीं है जलासे के जरूत इंहे तुम लोगों की मेरी संदिगी पे जो कुछ भी हो रहा है मैने खुझ से चुना है मुझे कोई पस्तावा नहीं है इस बात कर प्रशन से तलाक लेने का फैसला मेरा था और वो भी आज नहीं छे मेने पहले लिया था मैं तो बात आगे बढ़ गी मैं कमजोर नहीं हूँ अपतर मैं बिलकुल कमजोर नहीं हूँ इस फैसले का जो भी अंजाम होगा ना मैं मुगत लो और फिर मैंने गलती किया यार जो भी किया अपने परिवार वाले के और मैं आगे भी करता हूँ यहां से देख मेरी तरफ नहीं में कमजोर हूँ और नहीं मेरे आखों में आसू हूँ पिर क्यों आसू पोचने से लिया आते हो तिम्लों तुझे कोई दिलासे के जरूत नहीं है भगवान के लिए जा यहां से जा चल यार मुझे समझ में नहीं आरा मैं क्या कर यार मुझे माफ कर देख मैं समझ सकता हूँ यार मानव तू तू किस दौर से गुज़र रहा है मुझे बिल्कुल भी बुरा नहीं लगा मुझे तो बल्की अच्छा लगा कि तुने अपना गुसा मुझ पर उतार के अपना मन तो हलका किया यार और गुसा अपने ही अपनों पर होते है मैं तो सिर्फ तुझे कुछ कहने आया था यहां पर पता नहीं ऐसी सिचुएशन में मैं तुझे यह बात कहूं या नहीं कहूं पर यह बात तुझे जानना बहुत ज़रूरी है मानव क्या बात हम लोग हमारे गैरिज का केस हार चुके अब हमारा गैरिज हमारा नहीं रहा और मुझे नहीं लगता कि हमें अपना गैरिज का भी वापस मिल पाएगा यार मानव अपने अपको संभाल यार मानव मेरी एक बात सौन तू इस इंसान के पास वापस क्यो नहीं जाता जिस से तुने पैसे लिये उसे उसे कुछ टाइम मांग और उतने टाइम में हम कुछ ना कुछ जरूर गैरिज को जरूर कर लेंगे यार बरोसा कर मुझ पर सब ठीक हो जाएगा देखने के बाद तेरे सीने में जो दर्द होता वो कैसा है आईम पुझे एक बात बताओ अर्चना और मानव के साथ उनके पीछे-पीछे मंदीर में जाके तमाशा करने की क्या जरूरती तुझे आई अब तो अर्चना और मानव का तलाक हो चुका है ना फिर भी उनके बीच ऐसा कुछ है प्यार उन दोनों के बीच में प्यार था प्यार है और प्यार हमेशा रहेगा उन्होंने कोट में जाके तलाक लिया अगर वो तलाक के लिए ना भी कहते तो उन्हें टोकने वाला कोई नहीं था लेकिन उन्होंने तलाक क्यों लिया तुझे पता है तेरी खातिर तुझे तेरे अधिकार देने के लिए तेरे बच्चे को उसका नाम देने के लिए फिर भी तू उन पर शक कर रही है फिर वो दोनों मिलते क्यों है वो मिलते नहीं किस्मत उन्हें मिलाती है किस्मत चाहती है वो फिर से एक हो जाए और आज भी वो दोनों तेरी खातिर अपनी किस्मत के साथ लड़ रहे तुझे क्या लगता है उन्होंने कोट में तलाक लेके दुनिया को दिखा दिया हम महान है ऐसा अगर तू समझती है तो वो गलत है उनको मौका मिलेगा ना तो भी वो एक होने वाले नहीं मैं जानती हूँ आई लेकिन डर है कि मन से जाता ही नहीं आई अब तो मानव का तलाक हो गया है अब उन पर मेरा और सिर्फ मेरा हक है मैं यहाद सकती है अरचना से तो बिलकुल नहीं यही तो फर्क है तुझमें और अरचना में श्रावनी बेटा तु सिर्फ अपने हक के बारे में सोचती है और वो सोचती है अपने जिम्मेदारियों के बारे में समझी तू हाई, अभी तो सारी बातें क्लियर हो चुकी है तुम भी जानती हो कि वर्षा निर्दोश है तो अब घर में ये ऐसा माहौल क्यों हो चीजा पड़के जैसे ठीक नहीं हो रही है तुम और वर्षा एक नुशती ये सवाल तुम गलत व्यक्ति से कर रहे है ये सवाल तुम अपनी बीवी से करना चाहिए था तुम्हें पता है मैं उसे माफी मांग चुकी हूँ लेकिन ये वर्षा ही है जो अननेसेसरी चीजों को कीच दी जा रही है आज सर्फ माफी मांग लेने से बात खतम नहीं होती है तुम तु जानती हो वर्षा के नीचर को तुमने जो भी आरोप लगाए उस पर जो भी अविश्वास दिखा देखू सतीश मुझे जितना करना था मैं कर चुकी इसके ज़ादा मैं और कुछ नहीं करूंगी वर्षा के इगो को साटस्वाई करने के लिए मैं अपना मांसम्मान तो नहीं हो जकती नँठीक है मानती हूं मैंने गलिती की वर्षा को समज्चने में लेकिन अब वर्षा वही गलती दौर आ रही है और यह बात तुम्हें समझ नहीं है हूं कि अगर आप कर बात करना उसे पता नहीं क्यों मिलने के लिए बुलाया है क्या बात करना चाहता है कुछ समझ में नहीं आ रहा है अगर उसकी कोई बात खटक जायना तोटकर घर चलियाना उसके साथ जगडा मत करना आई तुचिंता मत कर आरे हां लेकिन सुलोचना तुमाना बदल गया है आज कल के बच्चे हमारी तरह थोड़े ही ना आखे मुनकर शादी करेंगे आज कल के बच्चे एक दूसर को पहिचानेंगे जानेंगे और उसके बाद आगे कदम बढ़ाएंगे इसमें घवरानी किया चंदा करने के कोई बात नहीं है ज इससे पहले एक और फंक्शन करना है कौन सा फंक्शन मन्जु वहिन की गोड़ पराई का उनका भी तो सात्वा में शुरू हो गया ना है पताने कैसे दिमाग से उतर गया आहो एक काम करा ना कैलेंडर में देखकर बताये ना कि कौन सी तारीक अच्छी है कि यह लो पर्सो का देन अच्छा है पर्सो हां लेकिन सुलचना तब तक सारी ताहिया रिया कि अब को चिता मत कीजिए सब हो जाएगा ठीक है तुम्हें मैं लिस्ट बनाना शुरू कर देखी हां आई बाबा मैं नहीं चाहती कि गोड़ भराई का फंक्शन हो पैसे हमारे गर में पैसों के इतनी तंगी है यह फंक्शन होगा खामखा का पैसा लगेगा बहुत जो मैं नहीं चाहती हूं तो फ्लीज आप यह फंक्शन मत कीजिए मन्जू तुम इस घर की बहु हो और यह अच्छी तरह से जानती हूं कि यह घर पैसों से भी ज्यादा अपनों की खुशी को अहमियत देता है इसलिए तुम्हारी गोड़ाई जरूर होगी अजमान में जब तक सितारे रहेंगे हम एक दुम से रहेंगे साहारे रहेंगे नस्दे किया यहो दूरिया बस प्यार है रहेगा दर्मिया रहाए नहीं लूप का हम धन्दी का हम अच्छी तक सितारे रहेंगे किया यहाण का हम यहाणECT किया रहेंगे कि ऑया है हम अच्छी झाल झाल